नमस्कार, मैं जयेश और आप देख रहे हैं The Pamphlet. आज हम बात करने जा रहे हैं दिल्ली नगर निगम चुनाव के परिणामों की, लेकिन इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना न भूलें। दिल्ली नगर निगम चुनाव के 250 सीटों के परिणाम आ गए हैं। इस बार आम आदमी पार्टी को 134 सीट मिली है, वहीं भाजपा को 104 और कांग्रेस को मात्र 9 सीट मिली है। बाकी सीटों पर निर्दलीय उम्मीदवारों ने जीत दर्ज की है। नगर निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी ने बहुमत हासिल किया है। दूसरे नंबर पर भाजपा है, जबकि तीसरे नंबर पर देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस है। अब बात करते हैं वोट शेयर की। इस चुनाव में आम आदमी पार्टी का वोट शेयर लगभग 42.2% रहा है। वहीं भाजपा का वोट शेयर आम आदमी पार्टी से लगभग 3% कम यानी उनचालीस दशमलव एक और कांग्रेस का 12% रहा है। दिलचस्प बात यह है कि दिल्ली में आखिरी चुनाव जो साल 2020 में हुए थे, 2020 के विधानसभा चुनाव के वोट शेयर को देखें तो आम आदमी पार्टी के वोट शेयर में भारी गिरावट दर्ज की गई है, 12% की। वहीं भाजपा के वोट शेयर में 1% की वृद्धि हुई है। एक और दिलचस्प बात यह है कि कांग्रेस का वोट शेयर जहां 4% था, वह भी अब बढ़कर 12% हो गया है। इस चुनाव में हमने पाया कि साल 2013 से लेकर अब तक दिल्ली में हुए 7 चुनाव, जिनमें लोकसभा, विधानसभा और नगर निगम चुनाव शामिल हैं, इन चुनाव दर चुनाव को देखा जाए तो भाजपा का वोट शेयर हर बार बढ़ा है, जबकि आम आदमी पार्टी का वोट शेयर इस बार घटा है। विधानसभा चुनाव की बात करें तो साल 2013 में भाजपा का वोट शेयर जहां 33% था, वर्ष 2020 में यह 38% हो गया। वहीं लोकसभा चुनाव के आंकड़ों पर नजर डालें तो 2014 लोकसभा चुनाव में भाजपा का वोट शेयर 46% था, जो 2019 में बढ़कर 56% हो गया। यही पैटर्न नगर निगम चुनाव में भी देखने को मिला, जहां पिछले MCD चुनाव में भाजपा का वोट शेयर 36% था, वहीं इस बार यह वोट शेयर 39% रहा। हालांकि साल 2017 के MCD चुनाव परिणाम को अगर देखते हैं तो Bhartiya Janta Party को 181 सीट मिली थी, जबकि आम आदमी पार्टी को 49 और कांग्रेस को 31 सीट मिली। इस बार के चुनाव में देखने वाली बात यह रही कि आम आदमी पार्टी के दागी विधायक और मंत्री अपने विधानसभा के नगर निगम सीटों को गंवा बैठे हैं। आम आदमी पार्टी के कुछ प्रमुख नेता, जिन पर तरह तरह के मुकदमे दर्ज हैं, जिन पर घोटालों के आरोप हैं, जिनमें से कुछ तो जेल में बंद हैं, कुछ अभी जमानत पर बाहर हैं और कुछ पर जेल की तलवार लटक रही है। इनमें दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, जो शराब घोटाले के मुख्य आरोपित हैं, उनकी विधानसभा सीट पटपड़गंज की 4 वार्डों में से 3 पर भाजपा ने जीत दर्ज की है, जबकि आम आदमी पार्टी को मात्र 1 सीट मिली है। वहीं मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी और दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन, जो पिछले 6 महीने से जेल में बंद हैं, उनकी विधानसभा सीट शकूर बस्ती की तीनों सीटों पर भाजपा ने जीत दर्ज की है।
कैलाश गहलोत की नजफगढ़ विधानसभा के चार वार्ड में से तीन पर भाजपा ने जीत दर्ज की, जबकि एक निर्दलीय उम्मीदवार है। अब बात करें कॉन्ग्रेस की, तो कॉन्ग्रेस पार्टी की दयनीय स्थिति इस नगर निगम चुनाव में भी जारी है। कॉन्ग्रेस 250 सीटों में से दहाई का आंकड़ा भी नहीं छू पाई और मात्र 9 सीटों पर ही सिमट कर रह गई। हालांकि कॉन्ग्रेस के लिए राहत की बात यह है कि साल 2020 में हुए दिल्ली विधानसभा चुनाव के मुकाबले इस बार कॉन्ग्रेस का वोट शेयर बढ़ा है। हालांकि कॉन्ग्रेस की स्थिति देखकर ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि वह इस चुनाव में लड़ रही है। चुनावी कैंपेन से एकदम गायब कॉन्ग्रेस इस बार भारत जोड़ो यात्रा पर सबसे ज़्यादा जोर दे रही है। कॉन्ग्रेस इन चुनावों में कितनी गंभीर रही, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कॉन्ग्रेस पार्टी के प्रवक्ता टीवी चैनलों पर चल रही लाइव डिबेट में यह कहते हुए देखे जाते हैं कि कम से कम भाजपा ने तो बहुमत हासिल नहीं किया है। जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि आम आदमी पार्टी के वोट शेयर में बड़ी गिरावट दर्ज की गई है, वहीं कॉन्ग्रेस का वोट शेयर बढ़ा है। क्या यह माना जाए कि आम आदमी पार्टी का वोट बैंक कॉन्ग्रेस की तरफ शिफ्ट हो रहा है? इसके पीछे एक बड़ा कारण यह भी है कि कॉन्ग्रेस ने दो दर्जन मुस्लिम उम्मीदवारों को इस बार टिकट दिया था, जिसका फायदा साफ तौर पर देखा जा सकता है। कॉन्ग्रेस को मुस्लिम बहुल इलाकों में जीत मिली है। आपको बता दें कि दिल्ली में करीब 12 फीसदी मतदाता मुस्लिम समुदाय से आते हैं। नगर निगम के 250 में से 50 वार्डों में मुस्लिम मतदाता अहम भूमिका निभाते हैं। बीते कुछ वर्षों में हुए चुनाव में साफ तौर पर देखा गया है कि कॉन्ग्रेस जहां सीधे मुकाबले में रहती थी, वहां जैसे ही कोई तीसरी पार्टी चुनाव लड़ रही हो, कॉन्ग्रेस अब सीधे मुकाबले से बाहर हो जाती है और तीसरे या चौथे नंबर की पार्टी बनकर रह जाती है। यह तथ्य अब धीरे धीरे स्थापित हो रहा है। यह चुनाव परिणाम काफ़ी हद तक एग्जिट पोल को भी नकार रहे हैं। एग्जिट पोल में भाजपा को दहाई अंकों तक ही सीमित रखा गया था, जबकि भाजपा ने इस बार सौ का आंकड़ा पार किया है। चुनावी प्रचार के दौरान भ्रष्टाचार घोटाले पर बात करने की बजाय मीडिया हर चर्चा में पर्चे पर भविष्यवाणी लिखवा रही थी और टीआरपी के लिए कथित भविष्यवाणी का इस्तेमाल कर रही थी। इस दौरान दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal भी यह कहते हुए नजर आ रहे थे कि भाजपा को मात्र दो दर्जन सीटें या करीबन 20 सीटें ही मिलेंगी। हालांकि परिणाम अब आप सबके सामने है। देखते रहिए the pamphlet.